अस्सलाम वालेकुम। हम कैम्ब्रिज O Levels Mathematics की कंप्लीट वीडियो सीरीज़ के साथ आपके सामने हाज़िर हैं और इस सिलसिले में हम Audrey Simpson की बुक यूज़ कर रहे हैं, जो कि कैम्ब्रिज की अपनी बुक है और रिकमेंडेड बुक है। एक ही किताब में सारा Course कवर हो जाता है, ये इसमें फ़ायदा है। तो इसका Chapter 12 शुरू कर रहे हैं, प्रोबेबिलिटी का इंट्रोडक्शन है। तो अगेन बहुत आसान है, शुरू के चैप्टर जो हमने जितने भी देखे हैं 10, 11, 12 सब आसान चैप्टर हैं, इंट्रोडक्टरी टॉपिक्स हैं सारे। शुरू करते हैं। तो बजाय इसके कि मैं बैकग्राउंड पहले बिल्ड करूं, क्वेश्चन के साथ साथ आपको चीज़ें समझाता जाऊंगा। ठीक है, अब आपको क्या करना है, ऊपर एक पॉसिबिलिटीज़ प्रोबेबिलिटी की नंबर लाइन है, ठीक है, इसके ऊपर हमें कुछ इवेंट्स को मार्क करना है। तो थोड़ा सा इसके बैकग्राउंड को समझते हैं और फिर आपको ये बात समझ में आ जाएगी कि करना क्या है। तो किसी भी, कोई भी काम जब हो रहा होता है तो उसमें कुछ चांस होता है। एक चांस ये होता है कि वो काम हो ही नहीं सकेगा, पॉसिबल ही नहीं है। तो this is the probability scale. अगर चांस ही नहीं है, पॉसिबल ही नहीं है, तो ज़ीरो चांस है। अगर परसेंटेज में देखें तो ज़ीरो परसेंट, ठीक है। अगर किसी को च-, किसी काम के होने का हंड्रेड परसेंट चांस है कि बस ये तो लाजमन होगा, तो हम कहेंगे हंड्रेड परसेंट। अब हंड्रेड अपॉन हंड्रेड को सॉल्व करते हैं तो क्या आता है वन, जीरो अपॉन हंड्रेड को सॉल्व करते हैं तो आंसर आता है वन, अ, ज़ीरो। अगर किसी चीज़ को होने का फिफ्टी परसेंट चांस है तो हम कहेंगे फिफ्टी अपॉन हंड्रेड, फिफ्टी परसेंट, तो देखें ज़ीरो पॉइंट फाइव बना। तो प्रोबेबिलिटीज़ को हम आमतौर पे ज़ीरो और वन के बीच में बताते हैं। वन का मतलब हंड्रेड परसेंट, ज़ीरो का मतलब ज़ीरो परसेंट, पॉइंट फाइव का मतलब फिफ्टी परसेंट, इस तरह से बताते हैं। ठीक है, तो toss of a coin fifty percent होता है चांस, कभी हेड आएगा कभी टेल आएगा, कभी हेड आएगा। क्यों? इसमें तरीक़ाकार ये है कि टोटल नंबर ऑफ थिंग्स जो भी आ सकती हैं किसी भी नेक्स्ट इवेंट में, उनका नंबर नीचे लिखा जाता है। जैसे कॉइन को टॉस करने में दो ऑप्शंस हो सकते हैं, या तो हेड होगा या टेल होगा, तो टोटल नंबर ऑफ ऑप्शंस दो हैं। आप क्या पूछना चाहते हैं कि कितना चांस है कि हेड आएगा, तो हेड कितने हैं इस पूरे इवेंट में, हेड एक है, तो हेड का चांस वन अपॉइंट टू है, यानी पॉइंट फाइव, फिफ्टी परसेंट। यही टेल का चांस भी है। ठीक है, तो this is not possible, this is, uh, certain, and then there are other options. So A is, A is impossible. ठीक है, बस ये इसके जवाब ऐसे बनेंगे। और बी इज अनलाइकली, ठीक है, फिर ई इज़ सर्टेन, ये भी हो गया। अब ये दोनों रह गए, तो ये लाइकली और वेरी लाइकली होंगे, तो क्वाइट लाइकली, वेरी लाइकली फोर और फाइव, यानी सी और डी कर दें। ठीक है। अब नेक्स्ट क्वेश्चन है choose suitable words from the list below. यार ये तो बहुत ही बच्चों वाले हैं, अगर आप थोड़ा सा लेसन देखते तो आपको समझ में आ जाता, वो तो ज़ाहिर है मैं साथ साथ बताता जा रहा हूँ। म्यूचुअली एक्सक्लूसिव वो इवेंट्स होते हैं जो एक वक्त में एक साथ नहीं आ सकते। जैसे कि आप एक डाइस रोल करते हैं और उसके अंदर जो है वो आ, या तो टू आएगा या थ्री आएगा या फोर आएगा या फाइव आएगा वन आएगा, एक साथ नहीं आ सकते। जैसे कॉइन उछालते हैं तो या तो हेड आएगा या टॉस आएगा। ऐसे इवेंट्स को म्यूचुअली एक्सक्लूसिव कहते हैं, ये दोनों एक साथ नहीं हो सकते। When Ivan threw a six ten times in twenty throws, बीस दफ़ा उसने डाई उछाला, उसमें से दस दफ़ा छः आ गया। He decided that die was probably क्या था? हाँ, ये जो ऐसे रैंडम ऑब्जेक्ट्स होते हैं जैसे कॉइन है, कॉइन को आप उछालते हैं तो हमेशा कभी हेड आएगा कभी टेल आएगा। अब अगर सौ दफ़ा कॉइन उछालेंगे तो तकरीबन कमोबेश पचास दफ़ा हेड आएगा, पचास दफ़ा टेल आएगा, कमोबेश। फोर्टी एट फोर्टी नाइन एक हो जाएगा, फिफ्टी वन फिफ्टी टू दूसरा हो जाएगा, लेकिन करीब करीब इसी के रहेगा। ये कहलाता है ऐसा टेस्ट, ऐसा तरीका किसी चीज़ को टेस्ट करने का, ऐसा इवेंट स्पेक्ट्रम जो कि अनबायस्ड है। लेकिन इसी कॉइन में अगर आप एक तरफ थोड़ा सा कोई वज़न बढ़ा दें, इसका कोई अल्फ़ी लगा दें, कोई चीज़ लगा दें, जब हवा में उछालेंगे तो भारी वाली साइड हमेशा नीचे जाएगी या बहुत ज़्यादा दफ़ा नीचे जाएगी। तो अब ज़्यादातर लेट सपोज आपने टेल्स में वो भारी कर दिया तो हेड्स ऊपर आया करेगा, तो हेड्स का चांस ज़्यादा हो रहा है, इसका मतलब है ज़्यादातर चांस बन रहा है कि हेड आ रहा है। तो इस सूरत में ये कॉइन जो है बायस्ड कॉइन है, बायस्ड। इसी तरह से जो डाई होते हैं जिसको आप छक्का कहते हैं, तो वो भी जो है वो बायस्ड हो सकता है कि उसमें एक नंबर ज़्यादा आने का चांस हो, उसमें कुछ इस तरह की सेटिंग की जाती है। तो देखें बीस दफ़ा उछाला उसमें दस दफ़ा छः आ गया, जबकि छः आने का चांस वन अपॉन सिक्स होना चाहिए था, क्योंकि उसके छः एलिमेंट्स हैं ना, हर एक का चांस वन अपॉन सिक्स होता है, जबकि ये तो वन अपॉन टू दफ़ा आ गया, fifty percent of the times आ गया। तो इसका मतलब है कि डाई जो है ये बायस था। ओके, तो एक हो गया। Scoring six and scoring three with a single roll of a die are, या तो सिक्स आएगा या थ्री आएगा, दोनों एक साथ नहीं आएंगे, तो ये म्यूचुअली एक्सक्लूसिव हैं। ठीक है, आगे चलते हैं। नेक्स्ट, Choosing a tall girl and choosing a girl with glasses to partner you in a game of tennis doubles are not dash events. यानी लड़की लंबी भी हो और चश्मे वाली भी हो, तो क्या ये दोनों एक साथ नहीं हो सकता? तो अगर ये दोनों एक साथ नहीं हो सकते तो फिर म्यूचुअली एक्सक्लूसिव हैं। तो जबकि एक साथ हो सकते हैं इसलिए म्यूचुअली एक्सक्लूसिव नहीं है, नॉट म्यूचुअली एक्सक्लूसिव। दोनों एक साथ हो सकते हैं, जो चीज़ एक साथ हो सकती है वो म्यूचुअली एक्सक्लूसिव नहीं है। यानी एक ही लड़की लंबी भी हो सकती है और चश्मे वाली भी हो सकती है। लेकिन टेनिस खेलने के लिए चश्मे वाली चाहिए क्यों है, समझ नहीं आया। खैर, a dash choice is one in which very dash is equally likely, in which every dash is equally likely. अच्छा, ये कौन सी चॉइस है जिसमें के सारे इवेंट्स इक्वली लाइकली होते हैं? तो ये रैंडम चॉइस कहलाती है। एक होता है बायस्ड, एक रैंडम चॉइस वो होती है जिसके अंदर सारे इवेंट्स एक जितनी उनकी ऑप्शन हो, एक जितनी लाइकलीहुड हो उनके होने का। जैसे मैंने कहा ना कि एक डाई के अंदर छः फेसेस होते हैं, हर फेस का की प्रोबेबिलिटी सेम होती है। आप उछाल उछाल के देख लें तो हर एक की प्रोबेबिलिटी सेम आएगी, लेकिन अगर एक ज़्यादा आ रहा है इसका मतलब है कि बायस्ड है। तो जो अनबायस्ड या रैंडम चॉइस होती है उसके अंदर सारे इवेंट्स इक्वली लाइकली होते हैं। ठीक है, तो ये फिल इन द ब्लैंक तो हो ही गई, साथ में जो है ये, ये वो भी हो गया, आ, आपकी एक्सप्लेनेशन, आपकी लर्निंग भी हो गई। Which of the following pair of events are always mutually exclusive, यानी ये साथ नहीं हो सकते। बस इस लफ्ज़ का ये मतलब ध्यान में रखिएगा, ये एक साथ नहीं हो सकते। जैसे दिन और रात म्यूचुअली एक्सक्लूसिव हैं। Throwing five and throwing six with a six sided die, ठीक है, छः वाला छक्का है, उसमें से म्यूचुअली एक्सक्लूसिव कौन कौन से हैं? तो यस, ये एक साथ नहीं हो सकता, या तो फाइव आएगा सिक्स आएगा। There are some clouds in the sky and the sun is shining, नहीं, ये तो हो सकता है एक साथ। Paula won the high jump competition, Paula broke the record for the same competition. तो इसमें क्या मतलब है, दोनों एक साथ हो सकते हैं? बिल्कुल हो सकते हैं। Tomorrow is Wednesday, tomorrow is Thursday, दोनों में से एक ही हो सकता है। Tomorrow is Wednesday and yesterday was Monday, yes, ये तो एक साथ हो सकते हैं कि एक ही वक्त में बातें हो सकती हैं, ट्रू। तो ये दोनों थे। The weather forecast have said that there is a 40% chance of rain tomorrow. What probability that would that will not rain tomorrow? तो 60% चांस है कि रेन नहीं होगी, बहुत बच्चों वाली बात है। और इसको अगर वन में से करना है तो 40% चांस का मतलब है पॉइंट फोर और नॉट रेनिंग का point six.
द वेदर, अच्छा, a bag contains 12 colored discs. Bag contains 12 colored discs. There are 3 yellow, 5 red and the rest are blue. तो 3 yellow, 5 red और 4 blue, ठीक है, 12 हो गई ना। Paris takes one disc out without looking. Write down the probability that a disc is red. कितनी है टोटल? 12, उसमें से रेड कितनी है? 5। ये होगी इसकी probability 5/12। Probability of blue disc, probability of blue disc is equals to total कितनी है? 12, ब्लू कितनी है? 4। इसको सिंप्लीफाई कर लें, फोर वन ज़ा फोर, फोर थ्री ज़ा ट्वेल्व, वन अपॉन थ्री, ठीक है। फिर what is the probability of green disc? Probability of green is equals to कितनी है ग्रीन? क्या इसमें ग्रीन है? तो 12 में से 0, कोई ग्रीन थी नहीं तो निकलेंगी कैसे? ऐसे ही है ना, इसमें ग्रीन तो नहीं थी ना, yellow red and blue, yes. आखिरी सवाल है, find the probability of not blue. तो प्रोबेबिलिटी ऑफ ब्लू कितनी थी? 1/3। तो 1/1 है टोटल प्रोबेबिलिटी, उसमें से माइनस की 1/3 जो कि ब्लू की प्रोबेबिलिटी थी, तो बाकी बच गई, बाकी बच जाएंगी कि कितनी प्रोबेबिलिटी बाकी चीज़ों की है। तो इसका मतलब हुआ इसको 3 से मल्टीप्लाई किया इक्विवेलेंट करने के लिए, तो 3/3 minus 1/3 is equals to 2/3। 1/3 probability है ब्लू आने की और 2/3 है बाकी सबकी। ये तरीका है, जैसे मैंने कहा ना मैं करता जाऊंगा सॉल्व, आपको कॉन्सेप्ट समझाता जाऊंगा। तो ये तरीका है, अगर किसी एक की प्रोबेबिलिटी पता हो तो बाकियों की निकालने की कि 1 में से माइनस कर दें। <clears throat> क्वेश्चन नंबर 6 है, lucky dip has two sorts of prizes hidden in a tub. Game एक जिसमें आपने जंप लगाना है टब में, अंदर से कुछ निकालना है। One sort is a model car and the other a model aeroplane. They are identical boxes, so it is not possible to feel which one is which. The probability of picking an aeroplane is 3 out of 5. What is the probability of picking a car? तो सब कुछ मिला के प्रोबेबिलिटी बनती है 1। एरोप्लेन की प्रोबेबिलिटी इसमें से माइनस कर दें, इसको 5 से मल्टीप्लाई कर लें, तो 5/5 minus 3/5 is equals to 2/5। तो पिकिंग अ कार की प्रोबेबिलिटी हो गई 2/5।
Question number 7, drawing the short straw is a very is a way of picking up picking a person to do an unpopular job. Okay, ये भी एक तरीका होता है टॉस करने का। To decide who does the washing up, Teresa holds 5 straws concealed in her hand with only the ends showing. One of the straw is shorter than the others. I pick a straw. What is the probability that I will, I will be doing the washing up? अच्छा, वॉशिंग अप एक स्ट्रॉ, टोटल कितनी है? 5। छोटी वाली कितनी है उसमें से? एक। टोटल कितनी है? 5। लंबी वाली कितनी है उसमें से? 4। तो चार, फोर अपॉइंट फाइव प्रोबेबिलिटी है लंबी आने की, वन अपॉइंट फाइव प्रोबेबिलिटी है छोटी आने की। तो आप वॉशिंग अप कब करेंगे, लंबी आएगी या छोटी आएगी? तो हम वॉशिंग अप करेंगे जब छोटी आएगी, तो फिर वॉशिंग अप की प्रोबेबिलिटी है one upon five. The letter of the word statistics are written on card which are then shuffled and laid face down on the table. On one card is chosen. तो पहले तो देख लें टोटल लेटर्स कितने हैं। 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10, टोटल 10 हैं। ठीक है, एस कितने हैं? 1 2 3, 3 है। टी कितने हैं? 1 2 3। ए कितने हैं? 1। आई कितने हैं? 2। एस कितने हो गया, टी कितने हो गया, आई कितने हो गया, सी कितने हैं? 1। जस्ट आपको समझाने के लिए पूरा मैंने टेबल बना दिया। पूछ रहे हैं probability of choosing an S, तो 3 आउट ऑफ 10 हो गया ना, आसान हो गया। अब प्रोबेबिलिटी ऑफ फाइंडिंग एस और टी, तो प्रोबेबिलिटी ऑफ एस और टी, जब दो चीज़ों की प्रोबेबिलिटी मैच करनी होती है, चाहे ये आए या चाहे ये आए, तो, तो फिर आंसर बड़ा हो जाएगा। चाहे एक्स आए चाहे वाई आए, दोनों की प्रोबेबिलिटी मिला लो, तो हम प्रोबेबिलिटीज़ को ऐड कर देते हैं। तो चाहे ये आए या चाहे वो आए को और रिप्रेजेंट करता है, और या तो एस आ जाए या तो टी आ जाए। जैसे कि एस की प्रोबेबिलिटी 20% है, टी की प्रोबेबिलिटी 20% है, एस भी चलेगा टी भी चलेगा, तो फिर ये प्रोबेबिलिटी हो गई 40%। तो ये और से ही रिप्रेजेंट करेगा। ठीक है, ये बात जहन में रखिएगा, और बहुत इंपॉर्टेंट है यहाँ पे, क्योंकि अगर यहाँ एस एन टी होता तो प्रोबेबिलिटी और कम हो जाती, क्योंकि सिर्फ एस आएगा तब नहीं चलेगा, सिर्फ टी आएगा तब नहीं चलेगा, एस और टी साथ आएंगे तब चलेगा। तो इसलिए समझा रहा था मैं कि या तो एस आए या टी आए, इससे प्रोबेबिलिटी का चांस बढ़ता है। जब चीज़ की चीज़ का चांस बढ़ रहा होता है तो प्रोबेबिलिटीज़ को हम ऐड कर लेते हैं। तो एस की प्रोबेबिलिटी कितनी है? 3/10। टी की प्रोबेबिलिटी कितनी है? 3/10। तो टोटल प्रोबेबिलिटी हो गई 6/10। चाहे तो इसको सिंप्लीफाई कर दें, 3/5।
Find the probability of a vowel. तो वावल कितने हैं? एक, दो, और इनको मिला के देखिए कितने हैं, थ्री, तो थ्री अपॉन टेन, ऐसे ही है ना। This is question number eight done. अच्छा एक रह गया। What is the probability of choosing a B? तो ये तो आसान सी बात है, ज़ीरो अपॉन टेन, यानी ज़ीरो, खाली ज़ीरो लिखेंगे, वैसे तो समझाने के लिए ज़ीरो पॉइंट टेन लिखा मैंने। अच्छा जी, नेक्स्ट देखें, a six sided spinner is spun once, write down the probability of this spinner landing on three, one two three four five, तो वन अपॉन सिक्स, छः में से एक चांस है। A word game consists of small tiles, each with a letter of alphabet on it. The tiles are put in a bag. तो छब्बीस होंगे, या अच्छा ये ज़रूरी नहीं है। Tiles are put in a bag, the bag contains three letter A's, five letter B's. Yes, छब्बीस नहीं है ना, इसका मतलब बहुत सारे हैं, उसमें से लेटर ए तीन है, लेटर बी पाँच हैं, ten letter C's. There are no other tiles in the bag. Okay, सिर्फ ए बी सी ही हैं। Aaron chooses one letter at random without looking. What is the probability that Aaron chooses B? Okay, तो तीन और पाँच, आठ और दस, अट्ठारह हो गए टोटल। उसमें से बी का चांस कितना है? तो पाँच बी हैं, तो फाइव अपॉन एटीन। ठीक है, इतना लंबा सवाल लिखा और इतना सा पूछा यार, आगे भी पूछ लेते ए का सी का। अगले पेज पे तो नहीं है कहीं? नहीं, ख़त्म हो गया। Another game consists of throwing a counter to land on the rectangle shown below. 1, 2, 3, 4. Score is, is the number shown in the area. ठीक है. Give the reason why the probability of scoring 3 is not 1 upon 4. Okay. देखें 3 स्कोर आ सकता है, बिल्कुल आ सकता है। यानी कह रहे हैं कि एक समझ लें एक स्टोन है जो कि आप थ्रो करेंगे, चाहे जहाँ पे जाके वो लैंड करेगा वो जगह आपकी आ, आ, उतना स्कोर आपको मिलेगा। तो पूछ रहे हैं कि क्या सबकी प्रोबेबिलिटी बराबर है इसमें, ये सबकी प्रोबेबिलिटी बराबर नहीं है। तो यहाँ पे जो आपके पास पेपर में नज़र आ रहा है ना, असल में इसमें कुछ थोड़ी सी गड़बड़ है। ये जो रेक्टेंगल्स हैं ये बज़ाहिर दिख रहे हैं equal size, actually equal size के नहीं हैं। ये वाली साइड थोड़ी बड़ी है, ये वाली साइड थोड़ी छोटी है। तो जब ये वाली साइड छोटी हो गई इस वाली साइड से, तो अब इसकी प्रोबेबिलिटी इसके बराबर नहीं होगी। ये जवाब था इसका। तो चूँकि यहाँ पे दिख नहीं रहा ऐसा, तो इसलिए आपको गेस करना मुश्किल हो रहा होगा। तो this is longer and this is shorter, तो it has lesser probability than this side.
ठीक है। द पाई चार्ट शोज, ये जवाब था बस इसका, कोई नंबर में जवाब नहीं था, बस यही जवाब था। The pie chart shows the distribution of colours of cars already sold and awaiting collection in a manufacturer's car park. The cars are either red, blue or black. There are no other cars. Red, blue, black. अब ये इन्होंने परसेंटेज में दे दिया, मतलब डिग्रीज में दे दिया, डिग्री से परसेंटेज निकालना आसान है। आउट ऑफ सिक्स थ्री सिक्सटी कर लें, one forty out of three sixty अगर कर लें तो ब्लू की परसेंटेज आ जाएगी हमारे पास। ठीक है, तो ये मैं निकाल भी देता हूँ ताकि जवाब बनाने से पहले हमारे जहन में ये नंबर्स की कैलकुलेशन हो। तो one forty divide by three sixty is thirty eight point nine, thirty eight point nine percent. फिर sixty divide by three sixty is equals to, ये तो आसान है, दिस इज sixteen point seven percent. और फिर one sixty divide by three sixty ये है forty four point four percent. ठीक है, तो what is the probability that next car collected will be blue, not one upon three? अच्छा वाई, सॉरी सॉरी सॉरी, अब पहला सवाल जो है ना वो तो इससे रेलेवेंट नहीं है। क्या हुआ, अगली कार जो बिकेगी वो ब्लू होगी। भाई गाड़ियाँ जितनी भी खड़ी हुई हैं, गाड़ियाँ जितनी भी खड़ी हुई हैं, इससे बिकने का क्या ताल्लुक है? गाड़ियाँ सारी लाल हों और एक काली हो फिर भी काली पहले बिक सकती है। तो ये तो अनरिलेटेड इवेंट है ना, ये इस इसका इस इस व्हील से इस पाई चार्ट से ताल्लुक नहीं है, इसलिए हम ये कह ही नहीं सकते कि वन थर्ड है। What is the probability that the next car collected will be red? अब next car collected will be red, कोई भी कलेक्ट हो सकती है इनमें से, इनमें से कोई भी ले जाई जा सकती है। चूँकि टोटल गाड़ियाँ जो हैं उनकी प्रोबेबिलिटीज़ हम यहाँ से निकाल सकते हैं कि ये टोटल परसेंटेज है इन गाड़ियों की, इसी परसेंटेज में इनकी प्रोबेबिलिटी निकाली जा सकती है या बताई जा सकती है। तो आप इसको the next car is red को 140 अपॉन थ्री सिक्सटी या 38.9 या 0.389 से रिप्रेजेंट कर सकते हैं। ठीक है, अगर फ्रैक्शन में देना है तो 140 अपॉन थ्री सिक्सटी को सिंप्लीफाई कर लें, ये सेवन अपॉन एटीन आ जाएगा। सॉरी, ये क्या आ जाएगा, रेड है, रेड की सिक्सटी अपॉन थ्री सिक्सटी आ जाएगा, which would be one upon six या सिक्सटीन अपॉन सेवन या ज़ीरो पॉइंट वन सिक्स सेवन। तो तीनों में से सारे ही वन अपॉन सिक्स सभी चलेंगे।
ठीक है। What is the probability that the next card collected will be white? White है ही नहीं तो ज़ीरो प्रोबेबिलिटी है। What is the probability that the next card collected will not be black? तो ब्लैक की प्रोबेबिलिटी क्या है? 44%, या ब्लैक की प्रोबेबिलिटी कह लें 160 अपॉन 360। ठीक है, तो इसकी प्रोबेबिलिटी निकाल लें, इसको 1 में से माइनस कर दें तो ये होगा 1 माइनस थ्री सिक्सटी सॉरी 160 अपॉन 360, क्योंकि ब्लैक की प्रोबेबिलिटी को 1 में से माइनस कर देंगे तो बाकी सबकी प्रोबेबिलिटी आ जाएगी। तो इसको 360 से मल्टीप्लाई करते हैं तो 360 अपॉन 360 हो जाता है। 360 में से 160 माइनस करते हैं तो 200 अपॉन 360 हो जाता है। इसको सिंप्लीफाई कर लीजिएगा तो आएगा तकरीबन 5 अपॉन 9। ठीक है जी, तो ये हमने पूरी Exercise 12.1 कर ली, साथ में कॉन्सेप्ट्स भी आपको समझा दिए, तो होपफुली आपको ये क्लियर हो गए होंगे। जब तक आप इसको कंप्लीट कीजिए, हम 12.2 बनाते हैं। अपना ख्याल रखिएगा, अल्लाह हाफिज़।